की सबसे बड़ी और अहम खबर आपको बता दें कि खतरनाक बाढ़ पानी में तैरने लगी 16 से 200 साल में बदला राजस्थान के मानसून का पैटर्न, 10 शहर खतरे के निशान पर। सूखे से जूझने वाले राजस्थान को अब बाढ़ के लिए हर साल तैयार रहना होगा। हालात इतने बिगड़ सकते हैं कि सेना की मदद भी लेनी पड़े। श्री गंगानगर, कोटा और जोधपुर में जो हालात आपने पिछले दिनों देखे, ऐसा कई शहरों में हो सकता है। इसकी वजह है पिछले 30 सालों में तेज़ी से बदलता बारिश का पैटर्न। आपने भी नोटिस किया होगा कि पिछले कुछ सालों में बूंदाबांदी की बजाय लगातार 3-4 घंटे तक की बारिश बढ़ी है। मौसम वैज्ञानिक इसे आने वाले सालों में बाढ़ के बढ़ते खतरे का इशारा मान रहे हैं। जिन लोगों ने सालों से अपने शहर में सूखी पड़ी नदियां, तालाब और बावड़ियां देखी, आज वे सड़कों पर उफान मारती लहरें देख रहे हैं। आखिर राजस्थान में एक साथ कैसे इतनी बारिश हो रही है? क्या कारण है कि जोधपुर, श्री गंगानगर, कोटा जैसे शहरों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं? राजस्थान के मानसून पैटर्न में आए इन बदलावों को जानने के लिए हमारी MS news ने मौसम विभाग के दफ्तर में घंटों बिताए। पिछले 75 साल के पैटर्न का हर एंगल में एनालिसिस किया। मौसम वैज्ञानिक, एनवायरनमेंट एक्सपर्ट और रिसर्च के आंकड़े जुटाए और जाना कि आखिर तबाही लाने वाली बारिश का राज क्या है, राजस्थान में इसकी शुरुआत कब से हुई। हमारी एनालिसिस में कई चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं। राजस्थान में एक हफ्ते देरी से आने वाला मानसून 7 दिन तक ज़्यादा रुकने भी लगा है। औसत बारिश 42 मिलीलीटर बढ़ी है। जितनी बारिश 4 महीने के सीजन में होती है, उतनी अब 40 दिन में होने लगी है। अगर यही पैटर्न बरकरार रहा तो आने वाले 10 सालों में प्रदेश के 10 से ज़्यादा शहर बाढ़ की जद में होंगे।